Objective Adda के नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो आज आपके लिए Kanpur Centre का Exam Review लेके आए हैं, जिसमें फुल डिटेल देखेंगे कि आज क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। देखो, सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए Exam Review, क्योंकि रिव्यू ही आपको बताता है कि आपके क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। इसलिए आप रिव्यू को बस कंप्लीट करके ज़रूर जाना चाहिए, चाहे आपके किसी भी पोस्ट का एग्जाम हो। ज़रूरी नहीं है कि आज जो हम डिस्कस करेंगे उसी पोस्ट का एग्जाम हो। आपके सभी पोस्ट के लिए अगर आप रिव्यू देखते हैं तो आपको एक आइडिया लग जाता है कि आपके किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप भी हमारे साथ में अगर रिव्यू शेयर करना चाहते हो तो आप हमें टेलीग्राम और Instagram पे शेयर कर सकते हो। टेलीग्राम पे क्या ऑलरेडी भी 2000 प्लस स्टूडेंट ने ज्वाइन कर रखा है, तो आप भी टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आपका वहाँ पे कोई भी डाउट है तो आप हमें वहाँ पे डायरेक्ट पूछ सकते हो। इसके अलावा आप हमसे पर्सनल कुछ भी पूछना चाहते हो तो आप हमें Instagram पे ही मैसेज कीजिए, क्योंकि वहाँ से थोड़ा आंसर देना ईजी हो जाता है, क्योंकि वन बाई वन मैसेज आया हुआ रहता है। क्योंकि 2000 स्टूडेंट का ग्रुप है तो क्या होता है कि वहाँ पे आपका जो मैसेज आता है वो ऊपर चला जाता है, जब तक हम देखते हैं फिर वो शो ही नहीं हो पाता। इसलिए आप जब भी कोशिश करें कि आपको कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जो आपको लगता है कि पूछना चाहिए हमसे, तो आप हमें Instagram पे ही पूछिए। अब दोनों के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब चलो शुरू करते हैं कि इनके क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे आज और कैसा रहा एग्जाम। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ आज का देखो रिव्यू किसने भेजा आपके लिए। आज का जो रिव्यू भेजा आपके सुपरमैन के फैन ने रिव्यू भेजा है। वैसे ये नाम क्यों शो रहा है आपको हर बार वीडियो में बताते हैं, क्योंकि ऐसे नाम इसलिए शो होते हैं जो आप टेलीग्राम पर जो नाम लिखते हो वही यहाँ पे नाम शो होते हैं, क्योंकि जो भी स्टूडेंट हमारे पास में रिव्यू भेजते हैं सभी टेलीग्राम या Instagram पर ही रिव्यू भेजते हैं, जिससे कि आपके ना ही तो हमें मोबाइल नंबर शेयर करने की ज़रूरत होती है, आप वहाँ पर डायरेक्ट रिव्यू शेयर कर सकते हो। अब चलो बात करें कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। देखो आज का रिव्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बस आप लास्ट तक जरूर देखना और एक ज़रूर चीज़ बताना कि आपके लिए क्या रिव्यू यूजफुल होते हैं या फिर नहीं होते हैं। तो अब बात करें, देखो पहले तो यहाँ इन्होंने जो यहाँ पे एक फ़ोटो देख सकते हो, इस फोटो के अंदर काफ़ी क्वेश्चन भेजे हैं, तो ये अपन वीडियो के लास्ट में देख लेंगे। पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ जो जो क्वेश्चन इन्होंने यहाँ पे टाइप करके भेजे हैं। अब चलो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इन्होंने जो जो क्वेश्चन टाइप करके भेजे हैं वो क्या क्या क्वेश्चन है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है कि नेपोलियन बोनापार्ट है, उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन था। देखो नेपोलियन बोनापार्ट से पहले भी एक बार एक क्वेश्चन आया था, उसके अंदर ये पूछा गया था कि कौन सी कंट्री से बिलोंग करते थे। तो आप इसमें इनको इतना ही याद है कि नेपोलियन बोनापार्ट से एक क्वेश्चन था, आप थोड़ा सा पढ़ के चले जाना कि नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ से थे और उन्होंने क्या किया था। अब एक एग्जाम कब था अगर इनकी बात करें तो इनका आंसर इन्होंने बाद में दिया। पहले इन्होंने बताया मैथ के अंदर क्या क्या पूछे गए थे। जैसे मैथ के अंदर एक परसेंटेज पूछा गया, प्रॉफिट एंड लॉस पूछा गया, आइडेंटिटी से क्वेश्चन था और परसेंटेज से काफ़ी क्वेश्चन थे। तो मतलब कुल मिला के देखो ये चीज़ पहले भी देखी गई है कि आपके मैं मैं एक बार आपको आइडिया बता देता हूँ कि अगर आपके मैथ के मतलब एग्जाम हो हुआ नहीं हो भी तो आपको क्या क्या पढ़ के जाना चाहिए। जो इतने दिन तक रिव्यू किया है उसके हिसाब से आपको एक्सपीरियंस शेयर कर सकता हूँ। एक परसेंटेज पढ़ के जाना चाहिए आपको, एक रेशियो पढ़ के जाना चाहिए और एक आपके पास में आपको पी एंड एल पढ़ लो और फिर एक S I and C I पढ़ लो। बस इतने चैप्टर भी अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो आपके जो मैथ का है वो एट्टी से नाइन्टी परसेंट क्लियर हो जाएगा। अब कुछ क्वेश्चन किसी किसी स्टूडेंट के एडवांस के आते हैं लेकिन सभी के नहीं आते हैं, तो उसका आप कह नहीं सकते। लेकिन ये जो चैप्टर आपको बताएं ये चैप्टर आपके हंड्रेड परसेंट पूछे ही जाते हैं, तो ये चैप्टर तो आप ढंग से करके चले जाना। अब बात करें आगे सेंटर कहाँ पे था इनका, तो सेंटर आप देख सकते हो कहाँ पे था, कानपुर के अंदर था। और सेंटर के लिए तो आप ऑलरेडी वहाँ पे पहले भी देख चुके हो, जो थंबनेल में था वहाँ भी लिखा हुआ था Kanpur Centre का आज रिव्यू करेंगे। कब था, 25 अगस्त को एग्जाम था एमटीएस पोस्ट के लिए। तो अब ये है कि देखो कानपुर में भी एक चीज़ मैं और बता देता हूँ, उस अलग अलग जो है मतलब वहाँ शिफ्ट के अंदर आपके एग्जाम होते हैं, तो अगर आपके सेम क्वेश्चन नहीं मिल पा रहे हैं तो ये भी हो सकता है कि पच्चीस अगस्त को या तो आपका फर्स्ट शिफ्ट में हो तो इनका सेकंड शिफ्ट में हो। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि मेरे भी इसी शिफ्ट के अंदर एग्जाम हुआ था और सेम ही क्वेश्चन पूछे गए थे। चलो बात करें आगे कि सर पंद्रह दिन में रिजल्ट के लिए बोला गया, तो रिजल्ट के लिए क्या बोला गया, इनको पंद्रह दिन के अंदर रिजल्ट आ जाएगा। मोस्टली देखो सभी जगह यही है, एक रिजल्ट से रिलेटेड थोड़ा सा रिव्यू लंबा हो जाएगा, लेकिन मैं पहले आपको और बता देता हूँ कि अगर आपने भी एग्ज़ाम दे दिया है और आप अगर जैसे एक तो दो तीन जो सेंटर है वहाँ के बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे हैं और उनका रिप्लाई भी देने का कोई, क्योंकि वैसे भी हम रिप्लाई दे के क्या दे, सभी को सेम रिप्लाई देना पड़ेगा। एक तो चंडीगढ़ के लिए सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि सर चंडीगढ़ का हमारा रिजल्ट कब आएगा, तो चंडीगढ़ के लिए ऐसा है कि सर एक तो जब भी रिजल्ट आएगा तो सबसे पहले आपके पास में कॉल या फिर मैसेज या फिर जैसे भी रिजल्ट आएगा तो सबसे किसी भी पता नहीं चलेगा। अगर आपको कोई भी यूट्यूब पर ये कहता है कि मैं आपसे पहले बता दूंगा, सबसे पहले जो पता चलेगा वो स्टूडेंट को ही, जो जिन्होंने एग्जाम दिया है और जो सेलेक्ट होंगे उन्हीं के पास में ही कॉल या मैसेज आता है। और सेकंड, कम से कम आप ये मान के चलो कि अगर आपका रिजल्ट सेम डे नहीं आ रहा है तो आप 20 से 25 दिन तो कम से कम वेट करें कि जो आपका रिजल्ट जो एग्जाम हुआ था उससे 20 से 25 दिन आप कम से कम वेट करें, तब आपका रिजल्ट आ सकता है। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि कुछ स्टूडेंट ने तो सिर्फ 20 को एग्जाम दिया है, जैसे 20 अगस्त को एग्जाम दिया है और वो दूसरे दिन मैसेज कर रहे हैं कि सर हमारा रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा। तो ऐसे पॉसिबल नहीं है। तो फिर आप रिप्लाई भी हम क्या करें, आप बताओ। फिर नेगेटिव मार्किंग इनके नहीं थी, मोबाइल और मेल ली थी क्या इनसे मोबाइल नंबर ये पूछा गया तो फिर अगर बात और सर बोला पोस्ट आएगी, तो इनके मतलब कुल मिला के ये कहा गया है कि आपको मोबाइल नंबर देने की जरूरत नहीं, आपके पोस्ट से रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पे एक क्वेश्चन था वो महात्मा गांधी गांधी से पूछा गया था, सिविल डिसोबीडियंस जो मूवमेंट था उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन था एक ही क्वेश्चन पूछा गया था। अब बात करें नेक्स्ट की, तो फिर इन्होंने कहा था कि सर और लिस्ट है वो स्टेशन के बाहर भी लग जाएगी। ये तो कुछ सेंटर पे सिर्फ नहीं लगी है, बाकी 90% सेंटर पे यही होता है कि आपके पास कॉल या मैसेज भी आ जाता है और आपकी लिस्ट सेंटर के बाहर भी लग जाती है। और अब कुछ और याद है तो फिर कुछ और के अंदर अगर बात करें अपन तो इन्होंने और कुछ क्वेश्चन भेजे, जैसे बाबर और जहांगीर से क्वेश्चन था हिस्ट्री से रिलेटेड। तो हिस्ट्री में तो यही हुआ है कि अभी तक जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो मोस्टली आप सिर्फ मुगल जो साम्राज्य है सिर्फ वो वो करके चले जाओगे तो भी आपकी हिस्ट्री क्लियर हो जाती है। कोडिंग डिकोडिंग से सात क्वेश्चन थे। रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर एक तो ये कोडिंग डिकोडिंग और एक सीरीज वाले जो दो तीन चैप्टर है वो आप करके चले जाओगे तो रीजनिंग क्लियर हो जाएगी। अपोजिट वर्ड से भी चार क्वेश्चन पूछे गए थे और जो इस टाइप के जो ये क्वेश्चन होते हैं इन्होंने देखो यही लिख के भेजा है कि जैसे ऐसे नहीं आते क्वेश्चन आपके ए ए लिख दिया फिर दो स्पेस फिर B B C C A फिर वापस ए आ जाएगा, तो ये क्वेश्चन पूछे गए थे। स्पीड एंड टाइम डिस्टेंस से आपके दो क्वेश्चन पूछे गए थे और एलजेब्रा में आइडेंटिटी से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। तो बाकी तो देखो जो भी नॉर्मल जो आपको चैप्टर बताए थे वो बताए, फिर इनके अंदर एक एलजेब्रा पूछी गई थी बस।
और ज्योग्राफी से भी इनके एक क्वेश्चन था, सोलर सिस्टम से क्वेश्चन थे दो। तो कुल मिला के जो इनके क्वेश्चन आए वो ऐसा कोई भी टॉपिक इन्होंने नहीं छोड़ा जिसमें से क्वेश्चन नहीं पूछे गए। मोस्टली सभी टॉपिक में से एक एक दो दो क्वेश्चन पूछ लिए थे। बिग बैंग थ्योरी से क्वेश्चन था, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। और इसके बाद है कि बिग बैंग थ्योरी किसने दी थी, साइंटिस्ट का नाम पूछा गया था। गैलेंट्री अवार्ड से रिलेटेड जो क्वेश्चन था। और फिर है कि मैच में एक क्वेश्चन डिसेबिलिटी रूल से भी बड़ा क्वेश्चन था सर, तो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन दिया गया था, मतलब लैंग्वेज थोड़ी बड़ी हो गई ये बात है। और फिर है कि बस इतना ही अभी याद है, जो अभी तक इन्होंने जो बताया कि सर मुझे इतना ही याद आ रहा है, बाकी मैं अगर और याद आता तो आपको और बताता हूँ। फिर देखो हमने भी ये पूछा था कि जो मोस्टली ये तो सभी से स्टूडेंट से हम पूछते हैं कि इस पर वीडियो बना सकते हैं, इन्होंने कहा हाँ नो प्रॉब्लम आप बना सकते हो। फिर इनको और भी दो क्वेश्चन याद आए थे जो इन्होंने बताए थे कि यूएनओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे, ये क्वेश्चन पूछा गया था। और ये भी क्वेश्चन था इनका, एक क्वेश्चन बाकी बच गया था कि यूएनओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे। यूएनओ जो कुछ संस्थाएँ हैं, जैसे अगर आप चाहते हो कि जो भी इंपॉर्टेंट संस्थाएँ उनके हेडक्वार्टर देखना चाहते हो तो आपको प्लेलिस्ट के अंदर वीडियो मिल जाएगा, आप वो देख सकते हो। जितनी भी इंपॉर्टेंट संस्थाएं आपको एक ही वीडियो के अंदर करवाई गई है कि उनकी स्थापना कब हुई थी और उनका हेडक्वार्टर कहाँ पे, तो वो वीडियो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब आप भी अपना रिव्यू शेयर करना चाहते हो तो ज़रूर रिव्यू शेयर करना, चाहे आपका रिजल्ट आया हो चाहे आपका एग्जाम हुआ हो, कुछ भी हुआ हो, आप हमारे साथ में रिव्यू जरूर शेयर करना, जिससे और भी स्टूडेंट की हेल्प होती है और वो भी मोटिवेट होते हैं कि आपके पास में रिव्यू शेयर करें। तो जो भी आज के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी वो हमने आपको बता दी। और हाँ एक ये रह गया, मैं ये फोटो भी दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो क्या क्या क्वेश्चन भेजे गए थे। तो पहला जो क्वेश्चन भेजा गया था यहाँ पे, इंडिया लार्जेस्ट कॉफ़ी प्रोड्यूसिंग जो स्टेट है, सबसे ज़्यादा कॉफ़ी कहाँ पे होती है, किस राज्य के अंदर होती है, ये पूछा गया था। अब एक फिर इंडिया का सबसे ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है, अकॉर्डिंग टू सेंसस 2009 से 2013 के बीच में आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा दूध कहाँ पे प्रोड्यूस होता है। अगला पूछा गया था कि percentage of aluminium in earth, तो जो पृथ्वी है उसके अंदर एल्यूमिनियम का परसेंटेज बताना था। हाईएस्ट जो है वो वाटरफॉल कौन सा है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। और अगला जो पूछा गया है कि डीपेस्ट पॉइंट ऑफ ओशियन, ये भी पूछा गया था। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, मतलब जो स्टैटिक जीके के नॉर्मल जो क्वेश्चन होते हैं वो सभी क्वेश्चन पूछे गए थे। Which movement takes place in 12 मार्च 1930 को, ये पूछा गया था। ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा खासा लेवल का है कि आपको ये बताना है, डेट याद होनी चाहिए आपको, तभी बता सकते हो इसको। अपोजिट वर्ड पूछा गया था, कोडिंग डिकोडिंग से एक क्वेश्चन था, कोडिंग डिकोडिंग से दो क्वेश्चन और पूछे गए थे। मिस जो मिसिंग स्पेलिंग लेटर है वो क्वेश्चन पूछे गए थे, अल्फाबेट से दो क्वेश्चन थे, मिसिंग नंबर से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। और एक क्वेश्चन पूछा गया था कि महात्मा बुद्ध ने उपदेश किस भाषा में दिया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट, महात्मा बुद्ध तो हमेशा ही आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। महात्मा बुद्ध से रिलेटेड जो दो तीन वर्ड है वो भी आपको पता होना चाहिए, जैसे महापरिनिर्वाण जो वर्ड है वो, वो भी किस किस टाइम के लिए, जैसे कि उन्होंने जो ज्ञान दिया था उसको क्या कहते हैं, जब उनके मृत्यु हो गई थी तब उसको क्या कहते हैं, जो भी दो तीन घटनाएँ वो भी आप जरूर याद करके चले जाना ताकि आपके क्लियर हो जाए। अब दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में।